इतनी भोली-भाली बीबी को दगा मत दीजिएगा, मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ।
प्रियंका झा आती है लाइव और बताती है कि आपको पवन सिंह इंटरव्यू नहीं देते हैं, उसके बाद आप आके आ, मीडिया में ये सब सारे उल्टा पुल्टा बयान मतलब दे, क्या सच्चाई है बबीता मिश्रा जी की? मतलब कि क्या लगे पवन सिंह ने आपको इंटरव्यू नहीं दिया इसलिए मतलब उल्टा सीधा आके बोल रही है मीडिया में?
ये बताइए, हम अनंत सिंह का इंटरव्यू लेने वाले हैं, देख रहे हैं ना?
बिल्कुल बिल्कुल, हम तो देखे हैं।
हाँ, पवन सिंह तो भाई वो तो ज्योति सिंह का पति है, दोनों को तो हम ही पैचअप करवाए हैं, तो इंटरव्यू नहीं लेगा।
हम्म। हम्म, हम्म,
अगर वो इंटरव्यू नहीं देंगे तो हम तो बाहर में घेर करके जबरदस्ती ले लेंगे, मुंह में माइक लगा देंगे, पत्रकार हैं और देना होगा, उनको देना ही होगा कि भाई आप क्यों नहीं बोलते हैं।
हम्म। इधरों माइक लगा दिया जाएगा, हम्म, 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 मैंने बोलना ही होगा। हम्म, हम्म,
ये तो पत्रकार है आप, हम कोई समाज से भी थोड़ी ना, समाज प्रचारक थोड़े ना है कि भाई कल वो पवन सिंह को गाली दिए, आज उसका प्रचार में पांच हजार कमाने के लिए प्रचार कर रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
वो तो हम औरत नहीं ना है, हम उस हम पत्रकार हैं।
कौन लोग कमाने के लिए, किसको बोल रही है कमाने वाली?
अरे जो बोल रही है, जो महिला है, जो पाँच गरीब महिला है, पाँच हजार रुपया कमाने के लिए ही प्रचार प्रचार करती है, यही सब।
हम्म, हम्म,
तो भाई गरीब महिला को क्या करिएगा, उसका घर खर्चा चलाना है तो वो मेरा नाम लेकर के जी रही है, उस, उस, उसका फेसबुक आईडी देखेगा, लोग देखना चाहता होगा।
हम्म, हम्म,
और आज देखिए ना गई, पवन सिंह को गाली देने वाला पवन सिंह के ही नाम से उसका <laughs> आईडी बन रहा है, तो वो बहुत वो बड़ी बात है। हम लोग तो पत्रकार हैं, हमारा 200 व्यू भी चलेगा तो भी हम आपको न्यू, आपका दूसरे का न्यूज दिखाएंगे, 5000 चलेगा तो भी दिखाएंगे, हम पप्पू यादव जी का भी दिखाएंगे।
हम्म, बिल्कुल।
पप्पू यादव जी अ, का सारा का सारा कैंपेनिंग, चाहे कुछ भी हो, पूरे कैंपेनिंग, पूरे प्रचार में हम लोगों ने, हम पत्रकार हैं, सबकी कैंपेनिंग करेंगे, चाहे वो अपोजिशन हो या पोजीशन हो। पत्रकार का काम ही है कि हम आ, वही चीज दिखाएंगे जो समाज में घट रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल, बिल्कुल।
हम किसी के प्रचार में जिंदाबाद मुर्दाबाद नहीं कर सकते।
नहीं कर
एज ए पत्रकार न्यूट्रल रहता है, वो जिंदाबाद मुर्दाबाद पांच हजार कमाने के लिए दिन भर साड़ी पहन के घूमने वाली हम लोग तो है नहीं।
हम्म, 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 बिल्कुल बिल्कुल।
हम लोग पत्रकार है, बस दो मिनट के आपका बाइट लिए, उस बाइट को चला दिए, चला तो ठीक है, नहीं चला तो तो भी ठीक है, आगे।
आगे बढ़ते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये सब न्यूज पे चलने के बाद बहुत सारे लोग जितने पवन सिंह को चाहने वाले थे लोग, वो सारे लोग आपके खिलाफ कर रहे हैं कि हाँ, हम्म,
अच्छा तो है। देखिए, देखिए जब सच बात कड़वा होता है, उसको पीने में थोड़ा सा तकलीफ होता है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल, हम्म, हम्म,
तो मैं यही चाहती हूँ, अभी ही वक्त है, मैं मैं अपने पवन जी पवन सिंह से बोलूँगी कि आप सारी महिलाओं का सम्मान करते हुए अपनी बीवी का जो जो आपने तलाक लिया है और कोशिश की है, कोर्ट में आप गए हैं, तो वो एक छोटा सा हैप्पी दे दीजिए ना, थोड़ा सा एक पेपर साइन कर दीजिए, वो दो मिनट का काम है।
हम्म, हम्म। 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 पेपर।
नहीं होता है तो हम वकील दे देते हैं आपको, उसमें एक साइन करवा दीजिए हैं, क्या दिक्कत है? हम तो आपके लिए वकील भेज देंगे, क्या दिक्कत है? हाई कोर्ट से वकील चला जाएगा, सिर्फ आपको सिग्नेचर करना, आपको हिलना भी नहीं, आप कर लीजिए ना।
हम्म।
काराकाट की जनता के सामने स्वीकार कर लीजिए कि हाँ आज से ये हमारी बीबी है, कभी हम इसको धोखा नहीं देंगे। हमारा तो, हम तो भाई हर बेटियों और माँ बहनों का का सम्मान करते हैं और हम उसी के लिए आवाज उठाते हैं। आप देखिए ना भाई अंजलि का मैटर, यही सब कुछ एनजीओ वाली थी, अंजलि के मैटर में पूरा एकदम छपास का रोग लगा के, वो जो सूरज अंजलि रसूलपुर कांड आपको याद होगा छपरा में क्या हुआ था?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हाँ हाँ हम्म।
ये हुआ था कि ये लोग गई थी पूरा एकदम छपास का रोग लगा करके, पप्पू यादव भी गए थे, उन्होंने उन्होंने एसआईटी की गठन भी करवाई थी, ये लोग सिर्फ छपास का रोग लेके गए थे और उसका कुछ नहीं हुआ। ये बबीता मिश्रा एक पत्रकार वहां जाती है और आज सारे मुजरिम वहां के पकड़े, जो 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 भी आरोपी हैं वो पकड़े जाते हैं, हाँ, और उनका केस शुरू हो जाता है।
बिल्कुल।
आपको यकीन नहीं है तो आप जाइए रसूलपुर और सिर्फ आप कहिए कि बबीता मिश्रा ने आपके लिए क्या किया, उसके आंखों का पानी बता देगा। और एनजीओ लोग को फोटो खिंचाने छपाने का रोग है तो लगे दे, वो वो लड़की तो कभी ई दल कभी ऊ दल, वो औरत जो है वो कभी ई दल घूमती है कभी वो दल, तो ये लोगों का क्या काम है? गरीब गरीब है, बहुत अच्छी है, पांच हजार कमाने के लिए कभी भी इसके दरवाजे उसके दरवाजे घूमेगी, उससे हमें सिंपैथी ही है और कुछ नहीं।
लेकिन मेरा कहने का मतलब जो जितने सवाल थे आपके, ये इलेक्शन बाद भी तो हो सकता था, क्योंकि बहुत बड़ा डिफेक्ट पड़ने वाला है पवन सिंह पर।
देखिए
जब से आपने ये न्यूज पे बोला है, पूरा मतलब कि खलबली मच गया है।
देखिए देखिए देखिए, मैं मैंने फिर कहा आपसे, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत।
हम्म।
मुझे कहा गया था कि सब कुछ पैचअप हो गया है। ऑफ कोर्स जब हम आरा गए, मैं बार बार कहती हूँ, जब आरा के लोगों ने कहा कि अभी भी कोर्ट में केस चल रहा है तो मेरा दिमाग ठनका। मैं मैं उस दिन मिली भी, आप आपने वीडियो देखा होगा, साच को आज क्या कोई हमको भगा सकता है, किसी की हिम्मत है?
जी। वीडियो देखे। हम्म, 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 नहीं।
अरे तो वही से बाइक उठा के चिल्ला देंगे, क्या दिक्कत है कि हम पत्रकार हैं, आप हमें धक्का भी मारिएगा तो हम नहीं निकलेंगे,
हम्म, सही बात। तब हाँ, हम दिखाएंगे जो दिखा।
हम तो दिखाइबे करेंगे, हम पत्रकार हैं, हम आपका पॉजिटिव भी दिखाएंगे, आपका नेगेटिव भी दिखाएंगे।
हम्म, हम्म, बिल्कुल दिखाएंगे।
और आप आपको अगर होटल कहीं भी कहीं भी मिल जाएगा तो हम वहाँ माइक लगा देंगे।
हम्म। हम्म सही बात है। कहीं भी
ये हमारा अधिकार, आप देश के चौथे स्तंभ है हम, कोई हमारी आज़ादी छीन नहीं सकता।
हम्म। बिल्कुल।
जब हम अनंत सिंह का इंटरव्यू ले सकते हैं, जब हमारे पूरे अमित झा सर, सम्राट चौधरी का इंटरव्यू ले सकते हैं, हाँ मोदी योगी जी का इंटरव्यू ले सकते हैं, एवरीथिंग। हमारे यहाँ नरेंद्र मोदी हमारे रास्ते से गुजर रहे थे तो हमारे देसवा चैनल को उन्होंने देखा, तो जाहिर सी बात है उनके पोर्टल पे भी चला, उनके वेबसाइट पे भी हमारे देसवा चैनल का चला।
हम्म।
ऑफ कोर्स उस दिन लाखों लाख लोग देख रहे थे हमारे नेट चैनल के नेटवर्क से।
हम्म।
तो जाहिर सी बात है कि हम तो तमाम, हम तेजस्वी यादव का भी इंटरव्यू लेते हैं, हम नीतीश कुमार का भी इंटरव्यू लेते हैं, तो पवन सिंह का इंटरव्यू हो चाहे किसी का भी हो, वो तो एक पत्रकार के तौर पे लेना ही पड़ता है, लेना ही मजबूरी है हमारी, लेंगे, लेकिन मैं नहीं लूंगी ना।
बिल्कुल। बिल्कुल।
मुझे लेना होगा तो मैं तो भाई ऐसे ही मुंह से बोल देंगे तो ले लेंगे इंटरव्यू। इंटरव्यू चाहिए। इंटरव्यू क्या होता है? आप अपनी बातों को रखिए, आपको दिखाने का काम है।
हम्म।
मीडिया आपका साथ देती है, आप मीडिया का साथ नहीं देते।
बिल्कुल बिल्कुल सही बोल रही है।
सॉरी, हम आपको दिखाते हैं और आपके चेहरे को चमकाने का काम करते हैं, आप हमको नहीं चमकाते।
जी।
ये आप कहीं भ्रम में ना रहे।
हम्म।
आपके ना चलाने से चलाने से हमारे चैनल पे कोई फर्क नहीं पड़ता।
जी।
ठंडे दिमाग से सोचिएगा।
हम्म।
मैं पवन सिंह को बोलूंगी कि इतनी भोली-भाली बीबी को दगा मत दीजिएगा, मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ।
हम्म।
और हो सके तो बहुत जल्द, एक दिन आपके पास क्या ये दो मिनट का समय है, जिस तरीके से आप किसी का नौकरी खाने की बात कर सकते हैं, तो किसी की अपनी बीवी के लिए एक मिनट का टाइम निकाल करके वकील को फ़ोन कीजिए और एक हैप्पी एफिडेविट बनाइए और वो केस वापस लीजिए। मैं बस यही प्रार्थना करती हूँ पवन सिंह जी।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद बात करने के लिए। हमारी बातचीत हमारे वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं अपना राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।